नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे daily Chhattisgarh current affairs series में। आज हम 25 फरवरी के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को, और आपको इस वीडियो की PDF हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। आज के वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए, पिछले वीडियो में हमने जो पढ़ा था उसका एक क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। छत्तीसगढ का दूसरा मिलेट कैफे कहाँ शुरू हुआ है? तो ये कोरबा के निहारिका में जो है शुरू हुआ है। छत्तीसगढ के कितने अस्पतालों को मुस्कान कार्यक्रम के अंतर्गत केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा एन क्यू ए एस प्रमाण पत्र दिया गया है? तो यह दो अस्पतालों को दिया गया है। छत्तीसगढ में कहाँ मछली घर एक्वेरियम का निर्माण किया जाएगा? इसका सही आंसर है राजनांदगांव में। छत्तीसगढ के किस स्थान में material recovery facility and plastic recycling plant तैयार किया जाएगा? इसका सही आंसर है Raipur में। फेमिना मिस india 2023 में छत्तीसगढ से प्रतिनिधित्व कौन करेंगे? इसका सही आंसर है जानवी सोनी करेंगी। मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत पाँच एकड़ से अधिक भूमि पर वृक्षारोपण करने पर छत्तीसगढ राज्य सरकार द्वारा कितने प्रतिशत अनुदान उपलब्ध कराया जाएगा? इसका सही आंसर है पचास प्रतिशत का अनुदान। छत्तीसगढ में मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत कितने प्रजातियों के वृक्षों का रोपण किया जाएगा? इसमें बारह प्रजाति। छत्तीसगढ के किस जिले के गौठान में राज्य का पहला बकरा प्रजनन उपकेंद्र स्थापित किया गया है? इसका सही आंसर है Durg में। छत्तीसगढ स्थित पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय के वर्तमान कुलपति कौन है? इसका सही आंसर है सच्चिदानंद शुक्ला। खेलो india राष्ट्रीय महिला रैंकिंग वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छत्तीसगढ से किसने दो स्वर्ण पदक जीते हैं? इसका सही आंसर है ज्ञानेश्वरी यादव ने। छत्तीसगढ में अब तक कुपोषित बच्चों की संख्या में कितने प्रतिशत की कमी आई है? इसका सही आंसर है अड़तालीस परसेंट की। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किस विश्वविद्यालय में ई लाइब्रेरी का उद्घाटन किया है? इसका सही आंसर है स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय Bhilai में। श्री विश्वभूषण हरिचंदन छत्तीसगढ के राज्यपाल के रूप में शपथ कब लेंगे? इसका सही आंसर है तेईस फरवरी को। छत्तीसगढ के किस जिले में अंजोर चर्चा पढ़ाई बर अभियान की शुरुआत की गई है? इसका सही सही आंसर है बलौदा बाजार। ओड़गी जलाशय निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? इसका सही आंसर है सूरजपुर में है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस फसल पर तापमान में वृद्धि के प्रभाव की निगरानी के लिए एक समिति का गठन किया है? इसका सही आंसर है गेहूं की फसल के लिए। छिहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार 2023 के तहत बेस्ट फिल्म पुरस्कार किस फिल्म को मिला है? इसका सही आंसर है all quiet on western front. Dada Saheb Phalke अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया? इसका सही आंसर है आर आर आर। चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं। न्यू india लिटरेसी प्रोग्राम के अंतर्गत वर्ष 2023-24 में छत्तीसगढ के कितने असाक्षरों को साक्षर किए जाने का लक्ष्य रखा गया है? चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर ऑप्शन बी पांच लाख।
न्यू india लिटरेसी प्रोग्राम के अंतर्गत वर्ष 2023-24 में राज्य के 5 लाख असाक्षरों को साक्षर किए जाने का लक्ष्य जो है रखा गया है। इसके लिए जो है ना पचास हजार स्वयंसेवी शिक्षक तैयार किए जाएंगे और इसमें आकांक्षी जिला और जो कम साक्षर जिला वाला दर है ना उनको जो है प्राथमिकता दी जाएगी। इस योजना में बुनियादी साक्षरता संख्या ज्ञान के अलावा जो है महत्वपूर्ण जीवन कौशल जैसे जो है वित्तीय साक्षरता, डिजिटल साक्षरता, कानूनी व चुनावी साक्षरता, स्वास्थ्य साक्षरता, व्यावसायिक कौशल कौशल, बुनियादी शिक्षा एवं सतत शिक्षा इत्यादि जो है ना इसके बारे में भी जागरूकता कार्यक्रम चलाया जाएगा और यह जो प्रदेश के ना सभी जिलों में इसका क्रियान्वयन किया जाएगा। राज्य में असाक्षरों को आगामी पांच वर्षों में ना शत प्रतिशत साक्षर करने का जो है लक्ष्य रखा गया है। इस हेतु सभी जिलों को जिलेवार लक्ष्य तय किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम में छत्तीसगढ के किस किस या कितने खिलाड़ियों को टीम में स्थान प्राप्त हुआ है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। तो इसमें ईशान भटनागर और आकर्षी कश्यप जो दोनों ने खिलाड़ियों ने जो है टीम में, भारतीय टीम में स्थान प्राप्त किया था। यह जो आयोजन हो रहा है ना इसका, वो दुबई में हो रहा है। तो दु-, दुबई में आयोजित एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम को कांस्य पदक प्राप्त होने पर जो है ना मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने शुभकामनाएं दी। छत्तीसगढ के अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी जो है ईशान भटनागर व आकर्षी कश्यप भी इस टीम का हिस्सा रहे हैं। Badminton Asia mixed team championship 2023 में खेलकर जो आकर्षी कश्यप है ना वो छत्तीसगढ की पहली ऐसी खिलाड़ी बन गई है जिसने एशिया मिक्स्ड चैंपियनशिप खेला है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री मितान योजना से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? ध्यान रखिएगा, असत्य पूछा है। चार आपके सामने ये कथन दिए गए हैं। पहला है, शासकीय कामकाज दस्तावेज जैसे जन्म, मृत्यु, मूल निवासी आदि प्रमाण पत्र पर बैठ, घर पर बैठे मिल रहे हैं। प्रमाण पत्रों के लिए लोगों को टोल फ्री नंबर 14545 में अपॉइंटमेंट बुक कराना होता है। यह मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की पहल पर 1 मई 2022 में शुरू की गई थी। यह योजना 14 नगर निगमों में शुरू की गई है। वर्तमान में 12 प्रकार की सेवाएं इसमें दी जा रही है। चार ऑप्शन इसके सामने है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा गलत है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, केवल 5। वर्तमान में 12 प्रकार की सेवाएं नहीं दी जा रही है, वर्तमान में जो है 13 प्रकार की सेवाएं दी जा रही है। शासकीय कामकाज के लिए जरूरी दस्तावेज जैसे जन्म, मृत्यु, मूल निवासी, विवाह आदि प्रमाण पत्र अब लोगों को घर बैठे मितान योजना के तहत आसानी से मिल जा रहे हैं। इन प्रमाण पत्रों के लिए लोगों को जो है ना टोल फ्री नंबर 14545 में कॉल करके अपॉइंटमेंट बुक कराना है। इसके बाद जो है एक मितान आपके घर आकर आपके लिए जरूरी कागजात लेकर जाते हैं और प्रमाण पत्र जो तैयार होने के बाद आपको घर पे पहुंचा दिया जाता है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर नगरीय प्रशासन विकास विभाग द्वारा 1 मई 2022 से प्रदेश के समस्त 14 नगर निगमों में मुख्यमंत्री मितान योजना जो है शुरू की गई है। मितान योजना में ना 13 प्रकार की जो है सेवाएं वर्तमान में दी जा रही है और भविष्य में इन सेवाओं को बढ़ाने की योजना चल रही है।
अगला प्रश्न है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए राज्य के सभी रूरल इंडस्ट्रियल पार्क में किसके सहयोग से ग्रामीण तकनीकी केंद्र स्थापित किए जाएंगे? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बार्क। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की संकल्पना है ना, उसके लिए सभी रूरल ग्रामीण इंडस्ट्रियल पार्क में भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के सहयोग से ग्रामीण तकनीकी केंद्र स्थापित किए जाएंगे। इसका उद्देश्य है युवाओं को आधुनिकतम ग्रामीण टेक्नोलॉजी के माध्यम से रोजगार व्यवसाय से जोड़ने के लिए पहल है, है ना। तीन राज्य के जो है छत्तीसगढ राज्य के तीन सौ गौठाने में रूरल इंडस्ट्रियल पार्क का जो है निर्माण कराया जा रहा है। इसके लिए प्रथम किस्त में तीन सौ करोड़ रुपए की स्वीकृति भी दी गई है। गौठानों में यहाँ ग्रामीण तकनीकी केंद्र स्थापित कर ग्रामीण युवाओं को विभिन्न रोजगार का प्रशिक्षण दिया जाएगा और साथ साथ जो है ना फल, सब्जियों और लघु वनोपज के विभिन्न उत्पाद तैयार करने के लिए भी जो है प्रशिक्षण दिया जाएगा। योजना आयोग की बैठक में Raipur के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में मुख्य ग्रामीण तकनीकी केंद्र बनाने का निर्णय लिया गया है। मतलब कहने का मतलब है कि जितने भी गौठानों में रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के तहत जो जो ग्रामीण तकनीकी केंद्र स्थापित किए जाएंगे उसका मुख्यालय बोल सकते हो या मुख्य ग्रामीण तकनीकी केंद्र जो है वो आपका इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में बनेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ के किस विश्वविद्यालय में मुख्य ग्रामीण तकनीकी केंद्र बनाने का निर्णय लिया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में। अगला प्रश्न है, हाल ही में छत्तीसगढ से किसे सर्वश्रेष्ठ महिला कृषक का सम्मान दिया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रेखा कुजूर को। कोरबा जिला अंतर्गत करतला ब्लॉक के बोतली निवासी रेखा अब्राहम कुजूर को राजधानी Raipur में सर्वश्रेष्ठ महिला कृषक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें कृषि से जुड़ी अनेक गतिविधियों को अपनाकर बेहतर उत्पादन से समृद्धि में सफल होने के लिए मिला है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ से किसे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया है? इसका सही आंसर है option B doctor Mokshada Chandrakar. इन्हीं को हम ममता चंद्राकर के नाम से भी जानते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ की सुप्रसिद्ध लोक गायिका मोक्षदा चंद्राकर या ममता चंद्राकर को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित होने पर बधाई एवं शुभकामनाएं दी हैं। वर्तमान में जो ममता चंद्राकर जी हैं ना, वो इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की कुलपति हैं और ममता चंद्राकर जी को नई दिल्ली में आयोजित गरिमा पूर्ण समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से जो है सम्मानित किया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ से किसे दिल्ली में आयोजित गरिमापूर्ण समारोह में संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप पुरस्कार से सम्मानित किया है? चार ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर ऑप्शन है तीजन बाई। ध्यान रखिएगा, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार बोलेगा तब आप ममता चंद्राकर को लेंगे और संगीत नाटक अकादमी जहां पे फेलोशिप पुरस्कार बोला तो आप तीजन बाई को आंसर लेंगे।
छत्तीसगढ़ में सुप्रसिद्ध पंडवानी गायिका पद्म विभूषण तीजन श्रीमती तीजन बाई को दिल्ली में आयोजित गरिमापूर्ण समारोह में संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार जो है ना राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा प्रदान किया गया। अगला प्रश्न है, संगीत नाटक अकादमी का मुख्यालय कहाँ है? चार ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर ऑप्शन बी नई दिल्ली में। संगीत नाटक अकादमी भारत सरकार द्वारा स्थापित भारत की संगीत एवं नाटक की राष्ट्रीय स्तर की सबसे बड़ी अकादमी है। इसका मुख्यालय जो है रविंद्र भवन फिरोज शाह रोड नई दिल्ली में है। इसी के तहत जो संगीत नाटक में फेलोशिप पुरस्कार जो है तीजन बाई को दिया गया है छत्तीसगढ़ से। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के छात्र छात्राओं की सुविधा के लिए छत्तीसगढ़ सरकार किस राज्य में छात्रावास बनाएगी? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान में। प्रदेश के छात्र छात्राओं की सुविधा के लिए छत्तीसगढ़ सरकार राजस्थान में, राजस्थान के कोटा में कोचिंग करने वाले राज्य के छात्र छात्राओं की सुविधा के लिए जो है छात्रावास बनाना चाहती है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को पत्र लिखकर निःशुल्क भूखंड आवंटित करने का आग्रह किया है और इन्होंने एक एकड़ की जो है जमीन निःशुल्क मांगी है जो कोटा में जो विभिन्न कोचिंग संस्थान है उनके नजदीक हों। अगला प्रश्न है, शिल्प संस्कृति मड़ई 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी Raipur में। लोकधारा सांस्कृतिक संस्था Raipur एवं संस्कृति विभाग छत्तीसगढ़ शासन द्वारा शिल्प संस्कृति मड़ई 2023 का जो है आयोजन किया जा रहा है। इसका आयोजन स्थल महंत घासीदास स्मारक संग्रहालय परिसर Raipur है। इसका आयोजन जो है 25 फरवरी से 27 फरवरी तक तीन दिवसीय होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, लोक धारा संस्कृति संस्था Raipur एवं संस्कृति विभाग छत्तीसगढ़ के द्वारा यह मड़ई का आयोजन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार ने देश के बेरोजगार युवकों को कितने रुपए बेरोजगारी भत्ता देने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पच्चीस सौ रुपए। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार बेरोजगार युवाओं को हर महीने बेरोजगारी भत्ता देगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की घोषणा के अनुरूप वित्तीय वर्ष 2023-24 में आगामी 1 अप्रैल से बेरोजगार भत्ता देने की योजना लागू हो जाएगी। यह राशि जो है ना पच्चीस सौ रुपये प्रति माह होगी और सालाना इस पे चार सौ पचास रुपये का खर्च अनुमानित है। इसके लिए जो है ना जो पात्रता है वो ऐसी पात्रता है कि ऐसे बेरोजगार जिनको घरों में एक सदस्य सरकारी नौकरी में है उन्हें यह भत्ता नहीं मिलेगा और जिनका और जिन परिवारों की वार्षिक आय जो है एक या एक से दो लाख रुपए से कम है उन्हीं को यह बेरोजगार भत्ता दिया जाएगा। और बेरोजगार को कम से कम ना बारहवीं पास होना भी अनिवार्य है और पिछले पाँच साल पहले का या कहीं पे यहाँ पे पाँच साल रिपोर्ट्स में लिखा है, कहीं पे दो साल लिखा है, उसका पंजीयन होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री मितान योजना के अंतर्गत वर्तमान में कितने प्रकार की सेवाएं दी जा रही हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी तेरह प्रकार की।
अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चित गुडरी झरना यह किस जिले में स्थित है? इसका सही आंसर ऑप्शन डी रायगढ़ में। रायगढ़ जिले के धर्मजयगढ़ वन मंडल के बोरो रेंज स्थित इंचपारा व रुआफुल के बीच प्राकृतिक गुडरी झरना स्थित है। अपने प्राकृतिक सुंदरता के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है और इसे इको टूरिज्म के लिए जो है तैयार किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, तेईस फरवरी को किसको अमेरिका द्वारा विश्व बैंक अध्यक्ष बनाने के लिए नामित किया गया है? इसका सही answer option C Ajay Banga. Ajay Banga ji जो है भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं, जिनको अमेरिका ने विश्व बैंक का अध्यक्ष बनाने के लिए जो है नामित किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य का उच्च न्यायालय क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला न्यायालय बन गया है? चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए केरल। हाल ही में केरल में 21 फरवरी 2023 को केरल उच्च न्यायालय ने क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला न्यायालय बन गया है। अब केरल उच्च न्यायालय जो है वो अपने क्षेत्रीय भाषा मलयालम में अपने फैसले जारी किया करेगा और हाल ही में अपने दो फैसले भी इन्होंने मलयालम भाषा में जारी किए हैं। आज का क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, छत्तीसगढ में किन दो जगहों पर लिथियम की भंडार मिलने की उम्मीद है? इसका सही आंसर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इस वीडियो की PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.